Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे DREAM11 SPICE ISLE T10 match की, जो कि मैच होने वाला है इसे जिंजन जनरल्स वर्सेस बेलिफ ब्लास्टर्स के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात करेंगे। Pitch Report देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेते हैं एक बार के कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएगी। इसके साथ साथ यहाँ से शारजा टी टेन जो कि अभी रात को एक बजकर पंद्रह मिनट पर ही मैच होने वाला है, उसके मैचेस का वीडियोस भी आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा। इसके साथ साथ यहाँ से आ, कल से मिजोरम टी ट्वेंटी शुरू होने वाला है, उसके मैचेस के वीडियो भी आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और मेरी स्मॉल की टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक अटैच कर दिया, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाकर सर्च करेगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिलेगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना। या अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हो। बात करें इस मैच की तो ये मैच रात को बारह बजे national cricket stadium Saint George Grenada West Indies में खेला जाएगा। Pitch Report की बात करें तो यहाँ से न्यूट्रल और बैलेंस पिच रहने वाला है, यानी कि दोनों को यहाँ से अच्छी खासी हेल्प मिल सकती है और एक अच्छा भी स्कोर देखने को मिल सकता है, क्योंकि यार विंडीज पावर आपको पहले से पता है कि कभी भी बड़ा स्कोर कभी भी पारी को उलट पुलट कर सकते हैं। एवरेज स्कोर की बात करें तो यहाँ से एक सौ दस रन के आसपास स्कोर बनता हुआ दिखाई दे सकता है। चेजिंग रिकॉर्ड की बात करें तो जो भी टीम टॉस जीतेगी यहाँ से पहले चेजिंग करना पसंद कर सकती है। ग्यारह मैचेस खेले गए जिसमें से नौ बार चेज करने वाली टीम ने जीता, सिर्फ दो बार अभी तक पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीता है। तो पहले बैटिंग करने वाली टीम को थोड़ी सी यहाँ दिक्कतें होने वाली है, चेजिंग करने वाले को यहाँ से आसानी होने वाली है। टी ट्वेंटी के आंकड़े भी कुछ इस तरह से कि बाईस मैच में से तेरह बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती थी। जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बैटिंग पहले चेज करना ही पसंद कर सकती है। बात करते हैं यहाँ से जिंजन जनरल्स, तीन मैच खेली, दो मैच वो जीत के आ रही है, एक मैच हार के आ रही है। आ, कीमानी मेलियस ने पहली मैच के अंदर जीरो रन किए, लेकिन पिछली दोनों ही मैच के अंदर अपना दमखम दिखाया है। ओवरऑल रिकॉर्ड्स उनके ठीक ठाक थे लास्ट सीजन के, लेकिन पिछली दोनों ही मैच में जबरदस्त परफॉर्मेंस देते हुए चालीस और अट्ठाईस रन का स्कोर किया। तो एक बार फिर से हम लोग इनको लेके जाएंगे। और ऐसे जोहाम जेरेमिया, इनके बारे में मैंने पहले ही मैच से बता रहा हूँ कि ये प्लेयर्स काफ़ी तगड़ा है, यहाँ से इनके ओवरऑल रिकॉर्ड्स हमको मिले नहीं थे, लेकिन ये अपनी नेशनल टीम के लिए खेलता है। डोमिनिक डोमिनिक करके एक देश है तो उसकी तरफ से खेलता है यहाँ से जोहान जेरेमिया, और वहाँ पर भी ओपनिंग भी कर रहा था, यानी कि टॉप टॉप ऑर्डर का प्लेयर है और यहाँ पर ओपनिंग करवा रहा है, तो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट बनेगा। यहाँ से दोनों यहाँ से मिलेनिस और यहाँ से जेरेमिया दोनों को हम लेके जाएंगे। काटो काफ़ी अच्छे प्लेयर्स हैं, लास्ट सीजन के उनके आंकड़े काफ़ी अच्छे, लेकिन पिछले दोनों तीनों मैच में इतना कोई खास परफॉर्मेंस दिया नहीं, लेकिन फिर भी यार प्लेयर्स काफ़ी अच्छा है, तो इनको छोड़ना थोड़ा सा रिस्क तो हो सकता है, लेकिन देख लेते हैं अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो इनके साथ हम जरूर जाएंगे। मैकडोनाल्ड यहाँ से लास्ट मैच के अंदर उन्होंने ओवर्स नहीं की, लेकिन पहली दोनों ही मैच के अंदर जबरदस्त ओवर की और साथ में विकेट भी निकाले।
तो एक बार फिर से आपको ओवर्स करता हुआ भी नजर आ सकता है अगले मैच के अंदर। देखो इनको भी आप अवॉइड नहीं कर सकते और इनको अवॉइड करना काफ़ी रिस्की हो सकता है, क्योंकि अगर इनको अवॉइड करके चले गई, अगर यहाँ से एक आधी ओवर्स करवा लेता है, यहाँ से एक आधी एक दो विकेट निकाल लेगा, तो यहाँ से काफ़ी सारा रिस्क रहने वाला है। तो इसको हम लेके जाएंगे as a player McDonald Daniel को। सैमुअल चार्ल्स थोड़े से रिस्की टाइप के प्लेयर है, विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे। अगर कोई अच्छी चॉइस नहीं मिलती तो हम लोग इनके साथ जाएंगे, लेकिन अभी के लिए तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करता सैमुअल चार्ल्स को। न्योन काफ़ी अच्छे बैट्समैन है, इनको खेलने का काफ़ी ज़्यादा मौका नहीं मिल रहा है, काफ़ी नीचे बैटिंग करें, ऐसे छठे नंबर पर खेलने के लिए आ रहे हैं। बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे हैं, बारह मैच के अंदर बीस पॉइंट चौदह की एवरेज से एक सौ इकतालीस रन किए हुए हैं। तो इनको आप क्या कर सकते हो, इनको ग्रैंड लीग वगैरह में जरूर ट्राई कर सकते हो। ये बंदा कभी भी अगर ऊपर से टीम कॉलेप्स करवा जाती है, यहाँ से दो तीन विकेट जल्दी गिर जाती है और यहाँ से इनकी बैटिंग आ जाती है। यानी कि देखो अगर तीन चार ओवर्स भी अगर खेलने को मिल जाती है तो बड़ा स्कोर कर सकता है। यहाँ से न्यो काफ़ी अच्छी प्लेयर्स है, तो इनको आप डिफरेंशियल चॉइस पर यहाँ से ग्रैंड लीग वगैरह में जरूर ट्राई करेगा। एडवर्ड लेरी इनको आ, हमारी टीम में रहना पड़ेगा, क्योंकि आ, पहली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाला, हालांकि दूसरे मैच के लास्ट मैच के अंदर विकेट उनको नहीं मिला था, लेकिन पहली दोनों मैच के अंदर विकेट निकालता हुआ आ रहा है। एक बार फिर से हम लोग उनको मौका देंगे। पीटर्स आ, तो इनको भी लेके जा सकते हो। बाकी मैसन को लेने का कोई मतलब नहीं बनता। अभी देखो आपके पास तीन ऑप्शन है यहाँ से, कीमो पीटर्स, चार्ल्स रेनॉल्ड और यहाँ से निकोलस। ये तीनों बॉलर्स में से आपको कम से कम नहीं तो दो बॉलर्स लेने, जिसमें से एक चार्ल्स रेनॉल्ड तो फिक्स है, इनको आप छोड़ के नहीं जा सकते। पहले दो मैच के दो दो विकेट निकाले, लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला। अभी चॉइस आपके ऊपर डिपेंड करेगी, यहाँ से एडवर्ड्स लेरी, कीमो पीटर्स और यहाँ से रेड हेड निकोलस। तो इनमें ये तीन बॉलर्स में से आपको किसको लेना है वो आप पर डिपेंड करता है, लेकिन मैं ज़्यादा सजेस्ट करूंगा यहाँ से किसको करूंगा, यहाँ से कीमो पीटर्स को। काफ़ी अच्छा प्लेयर्स है, इनको मैं लेके जा सकता हूँ। बाकी एडवर्ड्स लेरी भी काफ़ी अच्छे हैं, तो लास्ट में जब टीम बनाएंगे तब तो इनको देख ही लेंगे। बाकी मैंने तो कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में आपको बता दिया, क्योंकि यहाँ से कीमो पीटर्स जो है यहाँ से डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हैं। ऐसे नौवीं और दसवीं ओवर्स की बात करूँ तो यहाँ से कीमो पीटर्स और यहाँ से निकोलस, यानी कि रेड हेड निकोलस जो है उन्होंने लास्ट मैच के अंदर डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की थी। तो इन दोनों प्लेयर्स के ऊपर आप रिस्क ले सकते हो। बेंच की बात करूँ तो बेंच से कोई खेलेगा तो इनके स्टेट्स टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। आ, बात करते हैं यहाँ से टीम बी एल बी की, तो चार मैच खेली जिसमें से तीन जीत के आ रही है, एक हार के आ रही है। हिलेरी और यहाँ से हेवन हॉज दोनों ओपनिंग करवा ओपनिंग करवा रहे हैं। यहाँ से इंपॉर्टेंट पिक की बात करूँ तो यहाँ से हॉज काफी काफी इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, वन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए सही पिक रहने वाली है ऐसे केविन हॉज, इनको हम सीधा कैप्टन या वाइस कैप्टन बना के जा सकते हैं। बाकी हिलेरी हिलेरी की बात करूँ लास्ट मैच के अंदर पच्चीस रन किए थे, इससे पहले तीन मैच के अंदर ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया। बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स काफी अच्छे हैं, यहाँ से छब्बीस की एवरेज है, तो कभी भी आपको अच्छा यहाँ से बैटिंग करते हुए नजर आ सकते हैं, जो कि लास्ट मैच में उन्होंने दिखा दिया कि किस लेवल के प्लेयर है, ये कभी भी अच्छा कर सकते हैं।
डेवन स्मिथ तो यहाँ से नेशनल नेशनल टीम के लिए खेले हुए, यहाँ से वेस्ट इंडीज वगैरह की टीम में भी खेले हुए, तो इनको आपको छोड़ के नहीं जा सकते। ये तो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ये तो सीधी पिक रहने वाले हैं। इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी मैं सजेस्ट कर सकता हूँ यहाँ से डेवन स्मिथ को। डेनिस स्मिथ की बात करूँ तो डेनिस स्मिथ जो है थोड़े से ओके ओके टाइप के पिक रहेंगे। अभी दो, दो ऑप्शंस हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में रहने वाले हैं, तो कौन से विकेट कीपर को लेना है उसके बारे में हम लास्ट में चर्चा करते हैं। लेकिन बात करें अभी रॉबिन्सन की, तो रॉबिन्सन थोड़े से ओके ओके टाइप के प्लेयर हैं, काफ़ी नीचे बैटिंग करते हैं। हालांकि बारह मैच के अंदर चार सौ तीन रन किए, तेरह की एवरेज से फर्स्ट क्लास मैचेस के उनके रिकॉर्ड्स हैं। लेकिन इस टूर्नामेंट की बात करूँ तो इतना कुछ खास किया नहीं अभी तक, बैटिंग से भी काफ़ी नीचे आ रहे हैं। आ, बात करते हैं ऐसे डबी सेटे वेरी इंपॉर्टेंट रहेगी, हर एक मैच के अंदर अच्छी खासी विकेट चटका लेते हैं। पिछले दोनों ही मैच के अंदर दो दो विकेट निकालते हुए आ रहे हैं। अगर आप ग्रैंड लीग वगैरह में इनको कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर सजेस्ट करना आ, उनको ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी फेलिक्स और यहाँ से डेवोन स्मिथ, इनको लेने का कोई मतलब बनता नहीं। अभी देखो इस टीम के अंदर तीन डी स्मिथ है, यहाँ से Devon Smith, Dennis Dennis Smith और यहाँ से डेवोन स्मिथ, तो इनमें कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि इंपॉर्टेंट डी स्मिथ ही है खाली, यही वाले यहाँ से डेवोन स्मिथ ही इंपॉर्टेंट है, बाकी दो प्लेयर्स ओके ओके हैं। बात करते हैं यहाँ से एस लेविस वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे, पिछली दोनों मैच के अंदर तीन विकेट निकाल चुके हैं और इससे पहले भी सिर्फ एक ही मैच ऐसा है जहां पर विकेट नहीं मिली, बाकी हर एक मैच के अंदर विकेट निकाला, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगा। यहाँ से पास्कल भी इंपॉर्टेंट और यहाँ से रोजर्स, तो ये तीनों ही बॉलर्स हमारी टीम में रहने चाहिए। तो यहाँ से बॉलर्स के सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बीएलबी हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट टीम लग रही है मुझे, एक बार फिर से जीतने के चांसेस इनके थोड़े से ज़्यादा लग रहे हैं। बाकी बेंच से कोई खेलेगा तो इनके स्टेट्स टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा। इसके पहले डेथ ओवर्स की बात कर लेते हो तो डेथ ओवर्स में आपको यहाँ से लेविस और पास्कल दोनों आपको डेथ ओवर्स में दिखेंगे, तो इन दोनों ही प्लेयर्स के ऊपर आपको रिस्क लेना है, यानी कि इनको बिल्कुल छोड़ के नहीं जाना है। तो चलिए देख लेते हैं अभी फैंटेसी टीम कौन सी रह सकती है हमारी और कौन से प्लेयर को लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ से डी स्मिथ हमारे लिए अच्छी चॉइस रहने वाले हैं। बाकी एस चार्ल्स को आपको लेना तो एस चार्ल्स को भी ले सकते हो। बैटिंग सेक्शन की बात करते हैं, ऐसे डी स्मिथ, आर काटो हमारी टीम में रहने वाले हैं। यहाँ से के मेलियोस को मैंने लिया हुआ है। हाँ, बाकी ऑप्शंस तो कुछ खास नहीं है। यहाँ से नियॉन के ऊपर आप रिस्क ले सकते हो और यहाँ से हिलेरी ने भी लास्ट मैच के अंदर काफ़ी अच्छी पारी खेली थी, तो इन दोनों प्लेयर्स को आप ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ से मैकडोनाल्ड, यहाँ से हॉज और यहाँ से डबी शेटे और रेनोल्ड हमारी टीम में रहने वाले हैं। बाकी ऑप्शंस तो सारे मैंने बता दिए। जेरेमिया काफ़ी अच्छे प्लेयर्स है, यहाँ से रेनोल्ड की जगह पर यहाँ पर कुछ रिस्क ले सकते हो या फिर कोई ऐसे एप्लीकेशन से खेल रहे हो जहाँ पर एक ऑलराउंडर आप ज़्यादा ले सको, तो ऐसे जेरेमी आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। बॉलिंग सेक्शन से रोजर्स, एस लेविस और यहाँ से पास्कल हमारी टीम में रहने वाले हैं। बाकी ऑप्शंस क्या है यहाँ से निकोलस लेरी, दोनों ही अच्छे बॉलर्स हैं, इनको ट्राई कर सकते हो। पीटर्स को यहाँ से ट्राई कर सकते हो, ये भी काफ़ी अच्छे बॉलर बॉलर्स है, कभी भी विकेट चटका सकते हैं। अभी के लिए टीम कुछ इस तरह से रहेगी। कैप्टन हमारे हॉज रहेंगे, वाइस कैप्टन मैंने डेवन स्मिथ को लिया जो कि काफ़ी रिस्की रहने वाला है। आप अगर चाहे तो यहाँ से ऑप्शन है, ऑप्शन है आपके पास यहाँ से मैकडोनाल्ड काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, लेकिन लास्ट मैच के अंदर उन्होंने ओवर्स नहीं की, इसके लिए मैं थोड़ा सा रिस्की मानता हूँ उनको। बाकी रेनोल्ड को ट्राई कर सकते हो, यहाँ से रोजर्स और पास कर, ये दोनों बॉलर्स है, दोनों को बॉलर्स के ऊपर आप रिस्क ले सकते हो। तो अभी के लिए टीम टीम कुछ इस तरह से रहेगी। कैप्टन और वाइस कैप्टन तो कुछ इस तरह से रहेगी, लेकिन याद रहिए डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक अटैच कर दिया, इनके अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाइए सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिलेगा, सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना। या अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो, बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ, तब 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 तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी मीनिंग करते रहो। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। अगली वीडियो यानी कि नेक्स्ट वीडियो हमारी होने वाली है शारजा टी टी ट्वेंटी की, जो कि अवेलेबल है यूट्यूब में, एक बार जाके चेक जरूर कर लीजिएगा। और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो आपको मिलेगा मिजोरम टी ट्वेंटी का, जो कि काफ़ी अच्छी मैच होने वाली है और पहली मैच है, तो यहाँ से ग्रैंड लीग वगैरह जीतने के चांसेस उसमें ज़्यादा रहने वाले हैं। तो मिजोरम टी ट्वेंटी का वीडियो रात को एक बजकर पंद्रह मिनट पर आएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप सुबह में उठ के छः बजे सात बजे जब भी उठो तब वीडियो देख सकते हो, क्योंकि पहली मैच है और वहाँ पर ग्रैंड लीग जीतने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा रहते हैं। तो मिलते हैं उसी वीडियो में, तब तक पूरा वीडियो देखते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।